Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की Chepter Wise Very Important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से यह Sports Psychology यानी खेल मनोविज्ञान का छठवां पार्ट है। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का तैयारी किसी भी स्टेट का TGT, PGT, KVS, NVS, CLT, Rajasthan PTI, DSSB का कर रहे हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोस को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना आप न भूलिएगा। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे मैं MCQ Chepter Wise प्रैक्टिस करा रही हूँ, इसका भी प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता सीखने से संबंधित नहीं है? व्यवहार में स्थायी परिवर्तन, जरूर व्यवहार में स्थायी परिवर्तन ही सीखना है। दूसरा है नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जित करना, कोई भी चीज सीखेंगे तो उसमें नवीन चीजें ही सीखेंगे, ठीक है, ये भी सही है। तीसरा है उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य असाहचर्य, जबकि साहचर्य होता है, असाहचर्य तो होगा नहीं। उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य साहचर्य होगा तभी तो सीखना होगा। तो यहाँ पे असाहचर्य दिया है, इसलिए यह ऑप्शन गलत है, यानी कि ये ऑप्शन सही होगा। एंड डी है प्रशिक्षण एवं निरीक्षण पर आधारित। तो हमेशा जो कोई भी चीज आप नया सीखेंगे तो उसको प्रशिक्षण लेंगे, उसका निरीक्षण करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन सीखने से संबंधित है? व्यवहार में स्थायी परिवर्तन, नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जित करना, प्रशिक्षण एवं निरीक्षण पर आधारित। कौन नहीं है तो उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य असाहचर्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीखना एक सीखना नई प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करना या पुरानी प्रतिक्रियाओं की क्रियाशीलता को बढ़ाना है, यह कथन किससे है, किसने कहा है? यानी सीखना नई प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करना और पुरानी प्रतिक्रियाओं की क्रियाशीलता को बढ़ाना है, यह कथन किसका है? यह कथन है अंडरवुड का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रायोगिक संक्रियाओं के आधार पर अनुबंधन को कितने प्रकार हैं? तो अनुबंधन दो प्रकार का है, ठीक है। अनुबंधन कितने प्रकार का है? दो प्रकार का है, उद्दीपन और अनुक्रिया। से जो अनुबंधन होता है, जो सीखना होता है, उसी को अनुबंधन कहते हैं। नेक्स्ट है प्राचीन अनुबंधन का सर्वप्रथम अध्ययन किया। तो दोस्तों, जहां पे कंडीशनिंग थ्योरी, प्राचीन अनुबंधन थ्योरी, प्राचीन शब्द आए वहां पे होगा पावलोव ने।
पावलोव ने प्राचीन अनुबंधन का सर्वप्रथम अध्ययन किया, ठीक है। और इन्होंने किस पर प्रयोग किया था? कुत्ते पर। पावलोव ने किस पर प्रयोग किया था? कुत्ते पर। नेक्स्ट है, पावलोव के द्वारा किए गए अनुबंधन संबंधी प्रयोग किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इनका जो अनुबंधन संबंधी प्रयोग था वह ज्ञानात्मक क्षेत्र से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फादर ऑफ कंडीशनिंग यानी अनुबंधन का पिता किसे कहा जाता है? ठीक है दोस्तों, जैसा कि कहा जाता है कि कंडीशनिंग थ्योरी या थ्योरी ऑफ कंडीशनिंग रिस्पॉन्स को किसने प्रयोग किया? तो पावलोव ने किया। या शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत या प्रतिबद्ध अनुक्रिया का सिद्धांत या अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया? तो पावलोव ने दिया। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है? फादर ऑफ कंडीशनिंग यानी अनुबंधन का पिता किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? पावलोव को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुबंधन क्या है? अनुबंध क्या है? ठीक है, तो अनुबंध क्या है? साहचर्य स्थापित करना। अनुबंध क्या है? साहचर्य स्थापित करना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अनुबंध में क्या होता है कि उद्दीपन और अनुक्रिया दोनों में साहचर्य स्थापित किया जाता है, उसी को अनुबंधन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावलोव ने कुत्तों की पावलोव ने कुत्ते की किस ग्रंथि से निकलने वाली लार को एकत्र किया? ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन दिया है parathyroid, pituitary, thyroid and parotid ग्रंथि। तो पावलोव ने कुत्ते को किस ग्रंथि से लार निकलने वाली निकलने वाली लार को एकत्र किया? तो आपको यहाँ पे दिमाग लगाना है, जैसा कि हमारा लार जो है तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं, ठीक है, पैरोटिड ग्रंथि, सबमेंडिबुलर, सबलिंगुअल, ठीक, तो इन्हीं तीनों में से लार निकलता है, तीन एक तरफ तीन दूसरे तरफ, यानी तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। तो जो पावलोव ने कुत्ते को किस ग्रंथि से निकलने वाली लार को एकत्र किया? तो पैरोटिड ग्रंथि थे, ठीक है। यहाँ पे पैराथायराइड, पिट्यूटरी, थायराइड से तो लार निकलता नहीं है, आपको यहाँ पे दिमाग लगाना है पैरोटिड ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थायराइड थॉर्नडाइक ने नैमित्तिक अनुबंधन को किस प्रकार का सीखना कहा है? जैसा कि थॉर्नडाइक ने नैमित्तिक अनुबंधन के आधार पर दिया है प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत, ठीक है, ट्रायल एंड एरर का सिद्धांत। नेक्स्ट है, पुरस्कार नैमित्तिक अनुबंध अनुबंधान प्रक्रिया करने का श्रेय जाता है तो किसको जाता है? थॉर्नडाइक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों द्वारा झूठ बोलने पर उनकी पिटाई कर देना किस प्रकार का अनुबंधन है? तो बच्चे द्वारा झूठ बोलने पर पिटाई करना एक प्रकार का दंड प्रशिक्षण है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बालक से यह कहना कि यदि तुम झूठ बोलेगा तो तुम्हें चॉकलेट नहीं मिलेगा, किस प्रकार के अनुबंधन का उदाहरण है? ठीक है, या किस प्रकार के अनुबंधन का उदाहरण है? तो यह अकर्म प्रशिक्षण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ए है पावलोव कुत्ता, ये तो राइट है, पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। दूसरा है स्किनर चूहे, ये भी राइट है, स्किनर ने चूहे पर प्रयोग किया था। ठीक है, सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया यानी कि सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया क्रिया प्रस्तुत का सिद्धांत दिए हैं स्किनर ने। और तीसरा है थार्नडाइक बिल्ली, ठीक है, थार्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर, ट्रायल एंड एरर सिद्धांत, ठीक है, प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत। डी है कोहलर बिल्ली, ये गलत है, कोहलर ने किस पर प्रयोग किया था? चिंपैंजी पर, ठीक है, कोहलर ने किस पर प्रयोग किया था? चिंपैंजी पर। और इनके सिद्धांत का क्या नाम था? सूझ एवं अंतर्दृष्टि सिद्धांत, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, प्रकाश पर पड़ने पर आंखों का झपकना या भोजन करते समय लार का निकलना किस प्रकार का व्यवहार है? तो यह प्रतिक्रियात्मक व्यवहार है, ठीक है, उसके प्रति वो आकर्षित हो रहा है, प्रतिक्रिया कर रहा है, प्रतिक्रियात्मक व्यवहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घंटी बजने पर दरवाजा खुलना किस प्रकार का व्यवहार है? ठीक है, घंटी बजने पर दरवाजा खुलना किस प्रकार का व्यवहार है? तो ऑपरेटर व्यवहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? इसको आप ध्यानपूर्वक दीजिएगा, सही आंसर दीजिएगा, जैसा कि आप सबको पता है। जैसा कि ए है थार्नडाइक नैमित्तिक अनुबंधन, ठीक है, थार्नडाइक ने क्या दिया है? नैमित्तिक अनुबंधन सिद्धांत, इसमें आप उन्होंने ट्रायल एंड एरर सिद्धांत दिया है, ठीक है। एंड बी है पावलोव प्राचीन अनुबंधन, ध्यान रखिएगा, प्राचीन अनुबंधन पूछेगा तो पावलोव, नैमित्तिक अनुबंधन पूछेगा तो थार्नडाइक। सी है हल पुनर्बलन सिद्धांत, पुनर्बल का सिद्धांत किसने दिया है? हल ने दिया है, ये भी राइट है। डी है वाटसन अंतर्दृष्टि सिद्धांत, तो दोस्तों जैसा कि अंतर्दृष्टि सिद्धांत कोहलर ने दिया है, चिंपैंजी पर इन्होंने प्रयोग किया है, ठीक है, तो ये ऑप्शन गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे गलत सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन अनुबंधन में किस प्रकार की क्रियाओं का अनुबंधन होता है? तो प्राचीन अनुबंधन में अनैच्छिक क्रियाओं का अनुबंधन होता है। किस क्रियाओं का? अनैच्छिक, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैमित्तिक अनुबंधन में किस प्रकार की क्रियाओं का अनुबंधन होता है? नैमित्तिक अनुबंधन जैसा कि थार्नडाइक ने दिया है, इसमें ऐच्छिक क्रियाओं का अनुबंधन होता है। ध्यान रखिएगा कि प्राचीन अनुबंधन जिसमें पावलोव ने दिया है उसमें अनैच्छिक क्रियाओं का अनुबंधन होता है, एंड नैमित्तिक अनुबंधन जिसमें जिसको थार्नडाइक ने दिया है इसमें ऐच्छिक क्रियाओं का अनुबंधन होता है।
नेक्स्ट है, किस प्रकार के अनुबंध में पुरस्कार अनुक्रिया पर निर्भर नहीं होता है? ठीक है, किस प्रकार के अनुबंधन में पुरस्कार अनुक्रिया पर निर्भर नहीं होता है? तो यहाँ पे प्राचीन अनुबंधन में। नेक्स्ट है, पावलोव ने अनुबंधन सिद्धांत में निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च स्थान दिया? तो इन्होंने किसको सर्वोच्च स्थान दिया? सामीप्यता को। किसको दिया? सामीप्यता को। ठीक है, इन्होंने महत्वपूर्ण स्थान दिया, सर्वोच्च स्थान दिया, जिसे इन्होंने अनुबंधन कहा, जिसमें उद्दीपन और अनुक्रिया दोनों के बीच अनुबंधन होता है, सामीप्यता होता है, इसी को इन्होंने मेन माना है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक, तब तक के लिए जय हिंद।